नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विजय कुमार गौतम, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं होम्योपैथी की एक दवा बेलाडोना के बारे में। इसके क्या guiding symptom होंगे और इसके क्या particular symptom होंगे, इन सब विषयों के ऊपर आज मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विजय कुमार गौतम, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ होम्योपैथी की एक दवा बेलाडोना के बारे में। बेलाडोना वेजिटेबल किंगडम की एक बहुत ही सुंदर एक्यूट दवा है जो डेडली नाइट शेड के नाम से भी जाना जाता है, जिसको डॉक्टर हैनीमैन ने प्रूव किया था। बेलाडोना एक हार्बेसियस पेरिनियल प्लांट है जिसका स्टीम मोटा होता है। यह प्लांट तीन से पाँच फीट लंबा और इसके पत्ते हमेशा एक दूसरे से जुड़े रहता है। बेलाडोना का फूल गोलाकार और पल, पर्पल कलर का होता है जो हमेशा हिलते रहता है। <clears throat> इसके फल भी पर्पल और ब्लैक कलर का होता है। यह प्लांट काफ़ी पॉइजनस होता है। मेडिकल प्रोफेशन में इस प्लांट के बारे में 1500 एडी के पहले से ही जानकारी थी, लेकिन डॉक्टर हैनीमैन ने सबसे पहले ह्यूमन प्रूविंग प्रूविंग किया था। बेलाडोना दो लेटिन वर्ड बेला जिसका अर्थ होता है ब्यूटीफुल और एक शब्द डोना जिसका अर्थ होता है गर्ल से मिलकर बना है। दोस्तों, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं बेलाडोना के अपीयरेंस के बारे में। बेलाडोना का पेशेंट लेजी, आलसी, ओबेस यानी मोटा किस्म का होता है, फ्लेबी, थुलथुला, पित्त प्रधान जिसमें पित्त की मात्रा अधिक होता है। स्वस्थ अवस्था में काफ़ी चंचलता देखा जाता है, लेकिन जैसे ही बेलाडोना का पेशेंट अस्वस्थ होता है इनको काफ़ी गुस्सा होता है। यह पेशेंट उस वक्त काफ़ी बदमिजाजी किस्म का हो जाता है। बेलाडोना की महिला और शिशु में आप देखेंगे उनका चूल यानी हेयर काफ़ी कम होता है, यानी लाइट होता है। इनकी आंखें ब्लूइश कलर का होता है, रंग गोरा, सुंदर स्किन, सेंसिटिव, नर्वस, कन्वल्सन का भय और इसके साथ साथ बेलाडोना का पेशेंट ट्यूबरकुलस पेशेंट होता है। अगर इसके एक्शन की बात की बात करें तो बेलाडोना के एक्शन की बात की जाए तो यह दवा सेरिब्रम्स, मस्तिष्क, नर्वस सिस्टम के प्रत्येक पार्ट के साथ साथ वास्कुलर सिस्टम में इसका महत्वपूर्ण कार्य है। <clears throat> दोस्तों, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं guiding symptom के बारे में। गाइडिंग पहला मैं guiding symptom ले रहा हूँ रेडनेस। रेडनेस इस दवा का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। जो पार्ट अफेक्टेड हुआ है वहाँ आपको ब्राइट रेड देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ face red, eye red, skin red, इसके अलावा बॉडी के दूसरे पार्ट में भी आपको रेडनेस देखने को मिलेगा। गला यानी थ्रोट भी लाल हो जाता है। इसके साथ साथ टंग यानी जीभ भी रेड हो जाता है। इस प्रकार के एक्यूट यह दवा हर प्रकार के एक्यूट डिजीज़ में redness of the affected part part burning sensation, heat और सेंसिटिवनेस आपको देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट अगर guiding symptom की बात की जाए तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ सडन एंड वॉयलेंट, हर प्रकार के एक्यूट डिजीज़ का आक्रमण सडन एंड वॉयलेंट यानी अचानक और तीव्र होता है। इसके साथ साथ थ्रोबिंग सेंसेशन भी होता है। नेक्स्ट अगर guiding symptom की बात की जाए तो इंटेंस हीट यानी रोग के आक्रमण के समय अफेक्टेड पार्ट में गर्म अनुभूति का होना इस दवा का चरित्रगत लक्षण है। इसके अलावा दूसरे अगर guiding symptom की बात की जाए तो एक guiding symptom है चिली पेशेंट, यानी कि बेलाडोना का पेशेंट काफ़ी चिली यानी इनका तासीर ठंड प्रकृति का होता है। इनको काफ़ी सहजता से ठंड लगता है, जैसे टेम्परेचर चेंज होने से इनको ठंड लग जाता है, सर धोने से ठंड लगता है, यहाँ तक कि हेयर कटिंग के वक्त सामान्य मात्रा में जल प्रयोग से भी इनको ठंड लग जाता है। कोल्ड विंड से इन, इनका टॉन्सिल इन्फ्लेम्ड हो जाता है। इसके साथ साथ बेलाडोना का पेशेंट कोल्ड एक्सपोजर से और ओवर हीट से दोनों से इनको प्रॉब्लम होता है। बॉडी का जो पार्ट अफेक्टेड हुआ है वहाँ आपको ड्राइनेस और काफ़ी सेंसिटिव देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर दूसरे guiding symptom की बात की जाए तो मैं यहाँ पर माइंड के बारे में बात करना चाहता हूँ। बेलाडोना का पेशेंट खुद खुद के स्वप्निल जगत में विचरण करते रहता है। रोग के आक्रमण की स्थिति में विभिन्न प्रकार का स्वप्न देखता है, हेलुसिनेशन यानी मतिभ्रम का शिकार होता है। बेलाडोना का पेशेंट राक्षस को देखता है, भूत को देखता है, हिडियस फेसेस यानी भयानक मुखाकृति को देखता है, विभिन्न प्रकार के कीड़े मकोड़े को देखता है, ब्लैक एनिमल को देखता है, डॉग को देखता है, उल्फ को देखता है, यानी आप कह सकते हैं काल्पनिक चीज़ों से इनको काफ़ी भय लगता है। इसके साथ साथ डेलीरियम यानी प्रलाप का भी शिकार होता है बेलाडोना का पेशेंट। रोग के आक्रमण की स्थिति में बेलाडोना का पेशेंट पेशेंट मारने के लिए दौड़ता है, थूक फेंकता है, सामान को तोड़ता है, दांत खींचता है, इसके अलावा दांत काटना चाहता है, भागना चाहता है बेलाडोना का पेशेंट। नींद से अचानक जाग जाना और आंख बंद करते ही नाना प्रकार का अद्भुत स्वप्न देखना और आंख खुलते ही सब गायब हो जाना, इस प्रकार का लक्षण आपको बेलाडोना में देखने को मिलेगा। शिशु नींद से अचानक जाग जाता है और भय से कांपने लगता है। इसके साथ साथ अगर दूसरे guiding symptom की बात की जाए तो एक है burning sensation. Burning sensation belladonna का महत्वपूर्ण लक्षण है। बेलाडोना के पेशेंट में आप देखेंगे इनको एक्सट्रीमली और इंटरनली दोनों प्रकार का बर्निंग सेंसेशन होता है। अगर इनको आ, बात हो यानी ऑर्थराइटिस हो तो उस, उसमें जलन होता है, फोड़ा हो तो उसमें जलन होता है, पेट दर्द के साथ जलन होता है, यूरिन में जलन होता है, मेंस्ट्रुएशन में जलन होता है, मेंस्ट्रुएशन के समय जो डिस्चार्ज होता है उसके साथ साथ जलन भी होता है। अगर पाइल्स हो, पाइल्स में अगर का प्रॉब्लम हो तो उसमें भी जलन होता है। इसलिए आप यहाँ कह सकते हैं कि बर्निंग सेंसेशन बेलाडोना का एक कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। इस प्रकार का बर्निंग सेंसेशन आपको बेलाडोना के अलावे arsenic album, phosphorus, sulphurs, sulphur, Secale cor, medorrhinum इत्यादि इत्यादि मेडिसिन में भी आपको देखने को मिलेगा। मस्तिष्क में रक्त की अधिकता की वजह से माथा गर्म और हाथ पैर ठंडा होना, रोग के आक्रमण के समय मुखमंडल लाल और फूला हुआ होता है। इसके साथ साथ हेडेक और कैरोटिड आर्टरी में कंपन होता है। इसके अलावा अगर दूसरे guiding symptom की बात की जाए तो बेलाडोना के पेशेंट का लिप यानी होठ लाल होता है। बेलाडोना के पेशेंट में आप देखेंगे उनका होठ यानी लिप रेड होता है। यह सिम्टम आपको aurum met, Apis mel, Lachesis, sulphur, tubercular tuberculinum में भी आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर दूसरे guiding symptom की बात की जाए तो रेड टंग गेला बेलाडोना का एक सिम्टम है। इनका जीभ भी लाल होता है। इसके अलावा दूसरे अगर guiding symptom की बात की जाए तो राइट साइडेड रिमेडी, मैं यहाँ पे नेक्स्ट guiding symptom ले रहा हूँ राइट साइडेड रिमेडी, यानी कि बेलाडोना राइट साइडेड रिमेडी है। इनका ज़्यादातर समस्या राइट साइड में होता है। अगर इसके डिजायर की बात की जाए तो बेलाडोना का पेशेंट नींबू यानी लेमन खाना पसंद करता है। अगर इसके पर्सपिरेशन की बात की जाए, इनको पसीना कम मात्रा में होता है और सिर्फ ढके हुए पार्ट में ही पर्सपिरेशन यानी पसीना होता है। अगर इसके पेन की बात की जाए तो pain appear suddenly, last indefinitely and goes suddenly, यानी बेलाडोना के पेशेंट में आप देखेंगे इनको दर्द अचानक से होता है और अनिश्चित काल के लिए होता है और अचानक चला जाता है। यह सिम्टम आपको मैगफॉस, कैली बाइक्रोम, फाइटोलक्का, नाइट्रिक एसिड में भी आपको देखने को मिलेगा। अगर इसके स्लीप की बात की जाए तो sleep but can not sleep, सोने की इच्छा होते हुए भी बेलाडोना का पेशेंट सो नहीं पाता है। यह सिम्टम आपको कैमोमिला, ओपियम, स्ट्रामोनियम में भी देखने को मिलेगा। अगर इसके फियर यानी भय की बात की जाए तो बेलाडोना के पेशेंट को कुत्तों से भय लगता है। अगर इसके एग्रेवेशन की बात की जाए तो बेलाडोना के एग्रेवेशन की बात की जाए तो इनको दिन के तीन बजे एग्रेवेशन होता है, नाइट में, मिड नाइट में इनको एग्रेवेशन होता है, फ्रॉम टच यानी छूने से भी इनको एग्रेवेशन होता है, मोशन से इनको एग्रेवेशन होता है, नॉइज से यानी कि आवाज़ से इनको एग्रीवेशन होता है, कोल्ड से इनको एग्रीवेशन होता है। Looking at bright shining object, कोई चमकीला वस्तु देखने से इनको एग्रीवेशन होता है। समर सन से इनको एग्रीवेशन होता है। लाइंग डाउन यानी सोने से एग्रीवेशन होता है। इसके साथ साथ अगर दूसरे सिम्टम की बात की जाए यानी रिलीफ की बात की जाए तो रेस्ट से इनको आराम होता है, स्टैंडिंग से इनको आराम होता है, वा, वार्म रूम से इनको आराम होता है। दोस्तों, अब मैं यहाँ पे कुछ particular सिम्टम के बारे में बात करना चाहता हूँ। particular सिम्टम में मैं पहले ले रहा हूँ fever. Fever comes fever fever come suddenly but violently. Fever अचानक और तीव्र गति से आता है। इनको प्यास नहीं होता है, मुख सूखा हुआ होता है, हार्ट बीट बढ़ा हुआ होता है, red face, palm and sole cold और हेडेक और सारे कंप्लेन दिन के तीन बजे एग्रीवेट करता है। फीवर अचानक तीन चार घंटे में 103 डिग्री से 104 डिग्री हो जाता है। ऐसी स्थिति में बेलाडोना हाई पोटेंसी में प्रयोग किया जाना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावे नेक्स्ट मैं particular सिम्टम ले रहा हूँ हेडेक। बेलाडोना का हेडेक सन हिट की वजह से सडनली एंड वायलेंटली अपीयर होता है। साधारणतः फ्रंटल रीजन के दाहिने तरफ होता है। इसके साथ साथ ब्रेन और कैरोटिड आर्टरी में थ्रॉबिंग सेंसेशन होता है। बेलाडोना में हेडेक स्लाइटेस्ट एक्जर्शन से, लाइंग लाइंग डाउन यानी सोने से, लाइट से, नॉइज से एग्रीवेशन होता है। सामने झुकने से भी सर दर्द बढ़ जाता है। सारे कंप्लेन दिन के तीन बजे एग्रीवेट कर जाता है। मेंस्ट्रुएशन के समय भी इनको हेडेक होता है। अगर इसके रिलीफ की बात की जाए, प्रेशर से या फिर टाइट बैंडेज से यानी सर में कपड़े बांधने से आराम होता है। नेक्स्ट मैं particular सिम्टम यहाँ पे ले रहा हूँ कफ, यानी ड्राई कोल्ड एक्सपोजर की वजह से इनको ड्राई कफ होता है, गले में दर्द होता है, इसके साथ साथ आँख और फेस लाल हो जाता है। शिशु कफ के पहले यानी खांसी के पहले <clears throat> रोने लगता है क्योंकि उनको थ्रोट और चेस्ट में दर्द होता है। इसके अलावा नेक्स्ट मैं particular सिम्टम टॉन्सिलाइटिस ले रहा हूँ। वो कोल्ड एक्सपोजर कोल्ड एक्सपोजर की वजह से इनके गले में सीवियर पेन होता है और टॉन्सिल काफ़ी रेड हो जाता है। मेट्रोजिया यानी कि मेट्रोजिया में आप देखेंगे ब्राइट रेड ब्लड के साथ हॉट सेंसेशन होता है, प्रोफ्यूज ऑफेंसिव डिस्चार्ज और सीवियर पेन होता है। इसमें रोगिणी अनुभव करती है उनका वेजाइना बाहर आ गया है। इन इनका मेंस्ट्रुएशन भी हॉट सेंसेशन के साथ साथ होता है।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे particular सिम्टम ले रहा हूँ बॉयल। बॉयल यानी फोड़ा के प्रथम स्टेज स्टेज में जब सपुरेशन शुरू नहीं हुआ हो और रेड हो, सिर्फ रेडनेस, स्वेलिंग, हीट और वेरी सेंसिटिव टू टच हो, तो ऐसी स्थिति में बेलाडोना वन एम टेन एम का प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट मैं particular सिम्टम ले रहा हूँ ओटोरिया, यानी दाहिने कान में सीवियर पेन हो और थ्रॉबिंग सेंसेशन हो और रात में एग्रेवेट करता हो तो बेलाडोना का प्रयोग किया जा सकता है। हाई पोटेंसी में यहाँ पे यूज होगा। एब्डोमिनल पेन, मैं नेक्स्ट मैं यहाँ पे particular सिम्टम ले रहा हूँ एब्डोमिनल पेन। सीवियर पेन के साथ साथ burning sensation, right ileocaecal region में दर्द होता है, स्लाइटेस्ट टच से एग्रीवेशन होता है। शिशु में क्रैम्पिंग पेन होता है, मुखमंडल लाल होता है, गर्म होता है और कोलोसिंथिस की तरह सामने झुकने से दर्द में वृद्धि होता है और पीछे झुकने से आराम होता है, लेकिन कोलोसिंथिस में फीवर नहीं होता। बेलाडोना के बाद केस को कंप्लीट करने के लिए कलकरिया कार्ब या ट्यूबरकुलिनम का प्रयोग किया जाता है। एक्यूट केस में एपिस्मेल भी बेलाडोना से मिलता जुलता है, लेकिन बेलाडोना चिली पेशेंट है और एपिस्मेल हॉट पेशेंट होता है।
दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।